Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. हमारा class ninth SST social science का रिवीजन बैच चल रहा है, जिसमें हम chapter wise most important questions discuss करें। Most important questions means those questions जिनके आपके एनुअल एग्जाम में या फिर मिड टर्म एग्जाम आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है। It means अगर आप इन क्वेश्चंस को कर लेते हो, these are more than enough आपके मिड टर्म एग्जाम के लिए, एनुअल एग्जाम के लिए आपको इनके अलावा कुछ भी देखने की, चेक करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। In this series today we are going to discuss the most important questions related to the second chapter of political science civics, constitutional design, जिसको हिंदी में कहेंगे संविधान निर्माण। इस चैप्टर से रिलेटेड हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले बात आती है ये Constitution यानी संविधान होता क्या है। Constitution means that for the smooth functioning of any country or any institution we need some basic rules and regulations. किसी भी देश या फिर किसी भी संस्था की स्मूथ फंक्शनिंग के लिए हमें कुछ बेसिक रूल्स एंड रेगुलेशंस की ज़रूरत होती है। उनके कलेक्शन को हम बोलते हैं Constitution. आप अपने स्कूल का एग्जाम्पल ले सकते हो। आपके स्कूल में आप स्कूल कब जाते हो, कब स्कूल ओवर होगा, कौन आपकी क्लास का इंचार्ज होगा, किस सब्जेक्ट का पीरियड कब होगा, ये सब कुछ फिक्स है। तो ये आपका Constitution है। सपोज कीजिए, मान लीजिए आपके स्कूल में ये Constitution ना होता तो क्या होता। कुछ बच्चे मॉर्निंग शिफ्ट के हो सकता है साढ़े दस ग्यारह बजे जाना पसंद करते, इवनिंग शिफ्ट के बच्चे हो सकता है कुछ बच्चे चार बजे ही बोल देते कि भाई बस बहुत हो गया, अब मुझे और नहीं पढ़ना, मुझे घर जाना है। टीचर्स के साथ भी ऐसा ही होता है। फर्स्ट पीरियड को लेने में सारे टीचर्स इंटरेस्टेड हो सकते थे, लास्ट पीरियड में हो सकता है कोई भी टीचर जाना पसंद ना करता, सब कुछ गड़बड़ हो जाता, सब कुछ होच पोच हो जाती। तो ऐसे ही हमारे देश के साथ भी हो सकता था। अगर ये रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते तो वो उसकी चलती जिसके पास ताकत, बल होती, पावर होती, यानी जिसकी लाठी उसकी भैंस होती। सो, किसी भी देश के लिए या फिर संस्था की स्मूथ फंक्शनिंग के लिए हमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस की ज़रूरत होती है, जिसे हम बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशंस। ये दो टाइप का हो सकता है, it can be written और it can be non written. ये रिटन फॉर्मेट में भी हो सकता है और ये नॉन रिटन फॉर्मेट में भी हो सकता है। Indian constitution is in a written format, हमारा जो Constitution है वो रिटन है, और जो ब्रिटेन का Constitution है that is in a non written format. आपके घर का भी Constitution है, आपके पड़ोस वाले जो अंकल जी हैं उनका भी Constitution है। कैसे? जैसे सर्टेन्स जो घर होते हैं वहाँ पे कुछ चीज़ें अलाउड नहीं होती, ये करना है ये नहीं करना है। कुछ घर में रात को ग्यारह बजे डिनर होता है, कुछ घर में रात को एक बजे होता है। तो ये क्या उनके घर के रूल्स एंड रेगुलेशंस है, लेकिन ये नॉन रिटन फॉर्मेट में है। ओके, तो हमें किसी भी संस्था को या देश को चलाने के लिए कुछ नियमों की ज़रूरत होती है, रूल्स की ज़रूरत होती है, उनके कलेक्शन को हम कहेंगे constitution. Now let's begin with the first question of this chapter. हम सबसे पहले वन मार्क्स के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो इस चैप्टर से रिलेटेड है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में रहेंगे। What is a constitution? <clears throat> सबसे पहले हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता कि ये Constitution होता क्या है। We need some basic rules to run a country और एन इंस्टीट्यूशन। किसी भी कंट्री को या किसी भी इंस्टीट्यूशन को चलाने के लिए हमें कुछ बेसिक रूल्स की ज़रूरत होती है। And the collection of these rules is called constitution, और इनके कलेक्शन को हम बोलते हैं Constitution. ओके, ये तो हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड क्वेश्चन हमारा बनता मोस्ट इंपॉर्टेंट में, व्हाट इज अपार्थाइड। अपार्थाइड को हम हिंदी बोलते हैं रंग भेद। रंग भेद यानी कि रंग के आधार पे भेद किया जाना। तो apartheid system means, apartheid system क्या है? जिसमें रंग के आधार पे भेदभाव किया जाता है। The policy that discriminate on the basis of colour और रेस इज कॉल्ड अपार्थाइड सिस्टम। कि वो पॉलिसी जिसमें स्किन के कलर के बेस पे या फिर उनकी प्रजाति के बेस पर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है तो उसे अपार्थाइड सिस्टम कहा जाता है। This system was prevalent in South Africa में ये सिस्टम था, where there was the separate rules and regulations for the black and white जो पीपल थे, ब्लैक और वाइट पीपल थे, उनके लिए अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशंस थे। Black people didn't have any rights, उनके पास राइट्स ही नहीं थे। किसके आधार पे भेदभाव किया जा रहा था, डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा था? On the base of the colour of their skin, तो उसे अपार्थाइड सिस्टम कहा गया था। Now let's move to the next question की हम बात करेंगे। थर्ड हमारा क्वेश्चन रहेगा, when was the constitution of India adopted और प्रिपेयर्ड। हमारे देश का जो Constitution है वो कब अडॉप्ट किया गया था, यानी कि कब बनकर तैयार हुआ था। It was adopted on 26 नवंबर 1949 को हमारा Constitution वो बनके तैयार हुआ था। That's why we observe 26 November as our constitution day, इसलिए हम 26 नवंबर को Constitution डे के रूप में मनाते हैं। आपके स्कूल में भी इसको ऑब्जर्व किया गया होगा। Now let's move to the fourth question जो हमारा रहेगा, when did the Indian constitution come into force. Indian constitution लागू कब हुआ था? Indian constitution came into force on 26 Jan 1950 को हमारा संविधान है वो लागू किया गया था। इसलिए हम 26 जैन को as a Republic Day observe करते हैं, क्योंकि उसी दिन हम रिपब्लिक बने थे। Now let's move to the next question जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, how many members did constitute assembly have. हमारे कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में कितने मेंबर्स थे? 299 मेंबर्स थे हमारे कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में। Earlier there were the 389 members, out of which 90 members went to Pakistan after partition के बाद पाकिस्तान में चले गए थे, तो हमारे पास रह गए थे 299 members. Now let's move to the next question हमारा जो रहेगा सिक्स्थ क्वेश्चन रहेगा, who was the president of the constitute assembly. Constitute assembly के प्रेसिडेंट कौन थे? Doctor Rajendra Prasad was the president of the constitute assembly, जो बाद में later he became the first president of India too.
सेवंथ क्वेश्चन है जो आपका बहुत बार रिपीट हुआ है, who was the chairman of the drafting committee of constitute assembly. Constitute assembly में एक ड्राफ्टिंग कमेटी भी थी। ड्राफ्टिंग कमेटी क्या थी? जिसको एक तरीके से रूपरेखा तैयार करनी थी मोटे तौर पे। जैसे आप कोई भी डे सेलिब्रेट करते हो अपने स्कूल में, अपनी क्लास में, तो आप डिसाइड करते हो ना कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, ऐसा ऐसा होना चाहिए। तो वो ड्राफ्टिंग कमेटी थी। तो उसके चेयरमैन कौन थे? Doctor B R Ambedkar was the chairman of the drafting committee. Now let's move to the next question. जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा question number 8, name any 4 members of the constitute assembly के कोई 4 मेंबर्स के नाम बताने। Abul Kalam Azad, K R M Munshi, H C Mukherjee and Pandit Jawaharlal Nehru. तो कोई भी 4 मेंबर्स हैं जिनके नेम आपको पता होना चाहिए। So these were the 4 prominent members of our constitute assembly. एक चीज़ जो कई बार पूछ ली जाती है, एमसीक्यूज में होता है पर्टिकुलरली कि, uh, following of these which one was not the member of the constitute assembly. उसमें एक नेम होता है महात्मा गांधी का। तो Mahatma Gandhi was not the member of constitute assembly के मेंबर नहीं थे। ये रिपीट होता रहा और इस बार भी पूछा जा सकता है। नाइन्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, when was the first meeting of the constitute assembly held. Constitute assembly की पहली मीटिंग कब हुई थी? So it was held on ninth of December 1946 को पहली मीटिंग होती है। Now let's move to the tenth question जो हमारा रहेगा। टेंथ क्वेश्चन की हम बात करेंगे, how long did it take for the Indian constitution to be enacted. हमारे Constitution को बनने में कितना टाइम लगा था, कितना समय लगा था? So it took 2 years 11 months and 18 days total लगे थे हमारे Constitution को बनने में। Now let's move to the 11th question, what does secular mean. Secular का मतलब क्या होता है? हिंदी में बोलते हैं इसको धर्मनिरपेक्ष। तो होता क्या ये? It means that citizens of the country have complete freedom to follow any religion. इसका मतलब ये कि हमारे देश में सिटीजन्स के पास कंप्लीट फ्रीडम है, वो किसी भी रिलीजन को फॉलो करे या फिर ना फॉलो करे, ये उनका पर्सनल मैटर है। Now let's move to the next question जो हमारा रहेगा 12th question, explain the meaning of preamble. Preamble क्या होता है? हिंदी में बोलते हैं प्रस्तावना। आपने एनसीईआरटी अपनी बुक देखी होगी तो उसकी शुरुआत में ही प्रिम्बल दी गई है, प्रिम्बल ऑफ इंडियन Constitution. तो ये होती क्या है? The first statement of the Constitution in which a country clearly states the basic rules और बेसिक वैल्यूज और concept of its, its constitution is called preamble. यानी कि Constitution का पहला स्टेटमेंट है, सबसे पहले दिया जाता है, जिसमें क्या दिया जाता है? बेसिक वैल्यूज या कंसेप्ट क्या है, यानी किसने बनाया, किसके लिए बनाया और मोटे तौर पे उसमें क्या है। जैसे मूवी के ट्रेलर होते हैं वैसे ये Constitution का ट्रेलर होता है, तो उसे बोलते हैं प्रिम्बल। ओके, आप पढ़ के जरूर देखिएगा, if you haven't check that one, आपकी एनसीईआरटी बुक का वेरी फर्स्ट पेज होगा जिसमें ये सब कुछ दिया गया। So first statement of the Constitution in which a country clearly states the basic values और the concept of its Constitution की Constitution मोटे तौर पे क्या है, तो उसे बोलते हैं हम preamble. Now let's move to the thirteenth question हमारा रहेगा, what do you mean by constitute assembly.
कंस्टिट्यूट असेंबली क्या होती है, जिसको हमने काफ़ी बार रिपीट किया और पूरे चैप्टर में रिपीट होता है कंस्टिट्यूट असेंबली, तो ये है क्या? The assembly that constitutes the constitution is called constitute assembly. कि वो असेंबली जो संविधान निर्माण करती है उसको संविधान सभा बोलते हैं हिंदी में, यानी कि जिसने हमारा Constitution बनाया तो उस असेंबली को कंस्टिट्यूट असेंबली कहते हैं। There were 299 members in our constitution assembly में। Now let's move to the fourteenth जो हमारा क्वेश्चन रहेगा उसकी हम बात करेंगे। What is the meaning of sovereignty? Sovereignty का मीनिंग क्या होता है? इसको हिंदी बोलते हैं संप्रभुता। होती क्या है? This mean that our country is completely independent over which no external country has any control. इसका मतलब है, सोवेरेंटी का मतलब है कि हमारी कंट्री वो इंडिपेंडेंट है and over which no external country has any control. It means that we can, we are free to take our own decisions. हम अपने डिसीजन खुद ले सकते हैं, किसी भी कंट्री का कोई प्रेशर नहीं है, तो उसे बोलते हैं sovereign country. Okay, now let's move to the fifteenth जो क्वेश्चन रहेगा, what does the word socialist mean? Socialist भी एक वर्ड है जो हमारे प्रिम्बल में यूज़ किया गया है, हमारे Constitution का एक इंपॉर्टेंट फीचर है, तो ये क्या होता है? सोशलिस्ट हिंदी बोलते हैं समाजवादी। क्या है? Socialist means that the country will strive for the equal development of every section of the society. Samajwadi या सोशलिस्ट का मतलब है कि देश है वो समाज के हर तबके के एक समान विकास की कोशिश करेगा, यानी कि सभी लोगों के ऊपर फोकस करेगा, ऐसा नहीं कि किसी पर्टिकुलर जो, अ, ग्रुप सेक्शन है उसके ऊपर फोकस करेगा। So socialist means that the country will strive और will focus और will try for the equal development of every section of the society. Now let's move to the next, हम आगे बढ़ते हैं। सिक्सटीन्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सिक्सटीन क्वेश्चन की बात करेंगे, ये थोड़ा सा ओके। सिक्सटीन क्वेश्चन है, what does the word republic mean? Republic word दिया गया, इसका मतलब क्या होता है? It means people are the source of all the powers of the country. इसका मतलब है कि लोग हैं वो सारी जो पावर है उसका सोर्स है, यानी कि पावर है किसके पास है? Real power is in the hands of people, कि लोगों के पास है सारी शक्तियां। It means that the head of the country is elected by the people, यानी कि देश का जो मुखिया है वो भी लोग ही चुनते हैं, तो उस कंट्री को बोलते हैं republic country. India is a republic country and Britain और England is not a republic country. क्यों? Because head of the India कौन है? Head of our country president elected है, and the head of the Britain is not elected person जो कि क्वीन है। तो इसलिए रिपब्लिक का मतलब है जहां पर जिस देश का मुखिया चुना जाए। लेकिन वैसे बात की जाए तो वैसे जो जनरल सेंस में रिपब्लिक का मतलब होता है कि power is in the hands of the people, कि लोगों के पास शक्ति है उस देश की सारी। Now let's move to the seventeenth जो हमारा क्वेश्चन दिया गया है, what is constitutional amendment क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हमें बताना है, इसको हिंदी में बोलते हैं संविधान संशोधन होता क्या है।
The changes made in the constitution from time to time are called constitutional amendment. की जो Constitution में बार बार चेंज किए जाते हैं टाइम टू टाइम, जो भी बदलाव किए जाते हैं उसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बोलते हैं। सर्टेन रूल्स है उसको ऐड कर दिया गया या फिर उसको मॉडिफाई कर दिया गया तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में आएगा। Now let's move to the next segment की तरफ हम बढ़ेंगे। नेक्स्ट सेगमेंट हमें दिया गया शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस दिए गए जो हमारे थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस है। इस चैप्टर से रिलेटेड जो पहला हमारा क्वेश्चन बनेगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट में है, मोस्ट में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट में, how is India a secular country, how we can say that India is a secular country. हम कैसे कह सकते हैं कि इंडिया एक सेक्युलर कंट्री है? First, all religions are equal in for the state, that is the country has no state religion for its own. कि यहाँ पे पहली चीज़ कि all religions are equal for the state, country के लिए, देश के लिए, सरकार के लिए सारे धर्म एक बराबर है। It means that the country has no state religions of its own. इसका मतलब है कि कोई भी हमारा राजकीय राष्ट्रीय धर्म नहीं है। Second, every citizen of the country is free to follow not to follow any religion. दूसरा, हमारा हर नागरिक है वो स्वतंत्र है, आज़ाद है, फ्री है किसी भी रिलीजन को फॉलो करने के लिए या फिर ना फॉलो करने के लिए, उसका पर्सनल मैटर है। Third, no citizen in the country can be discriminated on the base of religion. किसी भी सिटीजन के साथ रिलीजन के ग्राउंड पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता। So it means that in basis पे हम कह सकते हैं कि India is a secular country, यानी ना ही तो हमारा कोई ऑफिशियल रिलीजन है, ना ही यहाँ पर किसी टाइप का रिस्ट्रिक्शन है, any citizen is free to follow not to follow any religion, and there is no discrimination on the ground of the religion. So we can say that India is a secular country. Now let's move to the next question की हम बात करेंगे, जो सेकंड क्वेश्चन है थ्री मार्क्स में। Why do we need a constitution? हमें Constitution की जरूरत क्यों पड़ती है? For the rule of law. पहली चीज़ ये है कि Constitution होगा तो रूल्स होंगे, रूल्स होंगे तो रूल ऑफ लॉ होगा, कानून का शासन तो तभी होगा ना, अदरवाइज तो हर कोई अपनी मन मर्जी चलाएगा। लाइक दैट पे Tsar Nicholas, Louis sixteen, General Pervez Musharraf, that was a dictator in Pakistan, उनकी तरह हो जाएगा सब कुछ। So for the rule of law we need constitution, कुछ रूल्स चाहिए हमें। Second, for determination of the powers of the government, to decide that what does the what type of a power the government is having, किस टाइप की पावर है गवर्नमेंट के पास है, क्या कर सकती है क्या नहीं कर सकती, उसके लिए हमें Constitution चाहिए। उसी में तो हम मेंशन करेंगे कि ये किया जा सकता है और ये नहीं किया जा सकता। To control the government, to control the powers of the government we need constitution. Powers को कंट्रोल कैसे करते हैं? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द पावर्स होता है, किसके पास कितनी पावर्स होगी, तो उसके लिए हमें Constitution चाहिए। For equality, equality can be ensured by the written format to by setting up a constitution से ही हम इक्वालिटी इंश्योर कर सकते हैं, अदरवाइज तो हर किसी की अपनी चलेगी। तो इक्वालिटी के लिए हमें Constitution चाहिए। And for peace to to avoid any type of the violence, to avoid any type of the confusion, to avoid any type of the discrimination, We need constitution, क्योंकि शांति कब होती है? जब सब कुछ फिक्स हो, सबके लिए एक जैसे रूल्स हो, सबके पास एक समान राइट्स हों। वो कब होंगे? जब हमारे पास Constitution होगा। Now let's move to the third question. जो हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, what were the challenges faced by the framers of the Indian Constitution. Indian Constitution के जो फ्रेमर्स थे उन्होंने किन चुनौतियों का सामना किया था, यानी कि काफ़ी सारे चैलेंजेस थे। It was not a easy task to frame our Constitution, बहुत आसान नहीं था हमारे संविधान को बनाना। तो कई सारी चुनौतियां थी, वो कौन सी थी? पहला, integration and integrity of the country, यानी देश की एकता और अखंडता हिंदी में बोलते हैं, उसको बनाए रखना। Because at that time India faced the partition, India was divided into the two country, India and the Pakistan. जो बांग्लादेश है that was the eastern Pakistan, and many princely states also joined India. उस यूनिटी को बनाए रखना, उस इंटीग्रिटी को बनाए रखना, that was a major challenge for the Indian Constitution framers के लिए बड़ा चैलेंज था कि ऐसा Constitution बनाया जाए जिससे ये सभी लोग जुड़े रह सकें। Second, religious diversity was there. India में लगभग सभी जितने भी मेजर रिलीजन है वर्ल्ड के वो हैं, उनके फॉलोअर्स हैं। और उस वक्त ये चैलेंज थोड़ा और ज़्यादा बड़ा था because India faced riots on the base of the religion के बेस पर राइट्स हुए थे, एंड द कंट्री जो नई बनी थी पाकिस्तान, वो भी रिलीजन के बेस पे बनी थी। सो, ये भी एक बड़ा चैलेंज था कि सभी लोगों को एक साथ लेके कैसे रहा जाए, कैसे ऐसा Constitution तैयार किया जाए कि सब लोग हैं उससे जुड़े महसूस करें। Social and economic inequality was also there at that time. Social inequality means that उस वक्त कास्टिज्म काफ़ी ज़्यादा था, education was not there, and economic inequality was there because most of the people were the poor and some people were quite rich one. तो वहाँ पर जो डिस्क्रिमिनेशन था, इनइक्वालिटी जो थी, उस इनइक्वालिटी को रिड्यूस भी करना था और उनको साथ भी रखना था। तो that was also a major challenge. Cultural and linguistic diversity, India is one of the most diverse country on the base of the culture और लिंग्विस्टिक। थोड़ी सी दूर पे जाते हैं लैंग्वेज चेंज हो जाती है। तो सभी लोगों के लिए, इस टाइप के लोगों के लिए भी एक ही Constitution बनाना था। तो that these were the challenges faced by the framers of the Indian Constitution. Now let's move to the third segment की बात करेंगे। थर्ड सेगमेंट में हमें डिस्कस करना है long answer type questions related to this chapter. First जो हमारा क्वेश्चन बनेगा, this one is the most important question. Explain the salient features of the Indian Constitution. Indian Constitution के जो मेन फीचर्स है वो हमें बताने की क्या है। फर्स्ट जो फीचर है democratic and republic. Indian Constitution declared our country as a democratic and republic country के तौर पर डिक्लेयर किया गया। It means that in India the people can choose their government and people can change their government. Choose भी कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं। India is a democratic country. And in second, India is a republic country. Republic means the head of the country is elected by the people. Okay, तो पहला फीचर ये है कि इंडिया एक डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक कंट्री ये डिक्लेयर किया गया Constitution के द्वारा। Second, large and written Constitution. हमारा Constitution है काफ़ी लार्ज है, it is one of the largest Constitution of the world, सबसे बड़ा Constitution है।
एंड रिटन फॉर्मेट में है। थर्ड फीचर है partly rigid and partly partially flexible है। ये हमारा थोड़ा सा कठोर है और थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, यानी कि फ्लेक्सिबल होता है लचीला। It means that the some parts of the constitution can be modified, can be amended very easily, and some parts of the constitution cannot be amended very easily. कुछ को easily हम अमेंड कर सकते हैं, कुछ को easily अमेंड नहीं किया जा सकता। We need special majority चाहिए। तो इसलिए कह सकते हैं कि ये हमारा फ्लेक्सिबल भी है और नॉन फ्लेक्सिबल भी है। फोर्थ जो हमारा फीचर है Constitution का, secularism. India has been declared as a secular country. It means that all the citizens of the country are free to follow any religion or not to follow any religion, and state cannot discriminate on the basis of the religion. तो ये भी एक हमारा मेन फीचर है कि India is a secular country. Fifth जो हमारा फीचर है पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट सिस्टम। हमारे Constitution में we have adopted the parliamentary government system, जो कहाँ पर है? ब्रिटेन में है। हमने ब्रिटेन से इसको लिया है। इट मीन्स दैट हम रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करते हैं एंड जो पार्टी है, जिस पार्टी को मेजोरिटी मिलती है उसका लीडर है वो प्रेसिडेंट के बाद प्राइम मिनिस्टर बनता है। ओके, प्रेसिडेंट है उसको हम इनडायरेक्ट वे से इलेक्ट करते हैं। ओके, तो हमने पार्लियामेंट्री सिस्टम को अडॉप्ट किया। We are having the two houses of the parliament, Lok Sabha and Rajya Sabha. और लोकसभा में जिस पार्टी को मेजोरिटी मिलती है उसके लीडर को प्राइम मिनिस्टर चुना जाता है या नियुक्त अपॉइंट किया जाता है। ओके, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में ये भी हमारे Constitution का मेन फीचर है। Federal government, federal government means India is the union of states, राज्यों का संघ है। हमारे पास at present 28 states are there and 8 union territories are there. हम उनकी यूनियन है। It means that there is a power sharing between state and the central government के बीच में पावर शेयरिंग, कुछ पावर्स उनके पास है, कुछ पावर स्टेट गवर्नमेंट्स के पास है। तो ये सिस्टम भी हमने अडॉप्ट किया है। सेवन्थ है single citizenship. Single citizenship means the जो भी यहाँ का सिटीजन है, whether belongs to South India, North India, whether belong to Punjab, Haryana, वो इंडियन सिटीजन है। ऐसा नहीं कि वो पंजाब का सिटीजन है, वो हरियाणा का सिटीजन है। जैसे कि यूएसए में they are having the dual citizenship होती है वहाँ पर, अपने यहाँ पे ऐसे नहीं है। We are having the single citizenship. So this one is also the very important feature of our Indian constitution. Next one जो है independent judiciary. We are having the independent judiciary and that is like that way watch dog of our constitution के एक तरीके से प्रोटेक्ट करती है हमारे Constitution को। And that is very important to protect our rights to, हमारे राइट्स को भी प्रोटेक्ट हमारी इंडिपेंडेंट जुडिशरी करती है। इंडिपेंडेंट जुडिशरी का मतलब है it doesn't work under the control of government के कंट्रोल में वर्क नहीं करती है। ओके, तो ये हमारे Constitution के कुछ मेन फीचर्स हैं।
Now let's move to the next questions. Next question की बात करेंगे। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है हमारा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, what is the main philosophy of the Indian constitution और what is the basic value of Indian constitution. Main philosophy क्या है, बेसिक वैल्यू क्या है इंडियन Constitution की, या फिर अगर ये पूछा जाए what are the basic values of Indian preamble, preamble की भी वैल्यूज यही है क्योंकि जो Constitution है वही प्रीएम्बल में। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि हमारे संविधान का फिलोसफी या दर्शन क्या है। तो पहला वही चीज़ें रिपीट होगी, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो मेन फीचर है, we are having the democratic government, it means people can choose their government, people can change their government. Secularism second feature है। Third equality, Indian constitution provide the equal rights to everyone. And freedom, we are having a certain types of the freedom, we are having the six fundamental rights. इसके साथ साथ बहुत सारे लीगल राइट्स भी हमारे पास है। Socialism, Indian government try to try for the equal development of all the sections of the society. और सिक्स्थ है सोशल जस्टिस, जो मेन एम है इंडियन Constitution का वो है सोशल जस्टिस, सबको सामाजिक न्याय दिया जाए, किसी के साथ किसी भी टाइप का इनजस्टिस ना हो, एक्सप्लॉयटेशन ना हो। तो ये फीचर्स रहेंगे जिनको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है, जिनको हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं। Now let's move to the third question, जो कि लास्ट क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, what inspired the Indian leaders in making of the constitution. हमारे संविधान के बनने में किसने इंडियन पीपल को, इंडियन लीडर्स को, जो इंडियन Constitution फ्रेमर्स थे, उनको इंस्पायर किया, यानी कि कहाँ से क्या चीज़ें जिनसे वो प्रभावित हुए कि हमें ऐसे बनाना है। सो फर्स्ट है French Revolution. Indian people, Indian leaders were inspired from the French Revolution. French Revolution gave the ideas of, of equality, freedom, right to vote, ऐसे कई सारे आइडियाज़ दिए गए थे। वो आइडियाज़ हमने वहीं से लिए थे, हम उससे इंस्पायर्ड थे। ये नहीं कि जब Constitution बना उससे पहले से इंस्पायर्ड थे कि हमारा देश भी ऐसा होना चाहिए। सेकंड थिंग जिसने इंस्पायर किया इंडियन लीडर्स को वो था नेहरू रिपोर्ट 1928। In 1928 Motilal Nehru and eight others, eight others leaders, जो आठ और लीडर थे कांग्रेस पार्टी के, दे फ्रेम्ड our Constitution. उन्होंने देश का एक Constitution प्रिपेयर किया था। So we were inspired from that constitution too, जिसको नेहरू रिपोर्ट कहा जाता है, उससे भी हम इंस्पायर्ड थे। काफ़ी सारी चीज़ें थी हमने उस Constitution से भी ली है, because वो भी तो हमारा ही Constitution था। कराची सेशन ऑफ 1931 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कराची में होता है, and in that session too we have discuss that what type of government should we have after the independence, what type of the system should we have after the independence, क्या क्या होना चाहिए, वो चीज़ें डिस्कस की थी। तो वो चीज़ें भी हमने यहाँ पर ली है, उनसे भी इंस्पायर्ड थे कि हमारा देश कैसा होना चाहिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में British government government of India act लेके आई थी। इट मीन्स that पूरे देश को चलाने के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस थे। ज़्यादातर जो हमारा पार्ट है, ऑलमोस्ट 50% पार्ट है, we have taken from this government of India act 1935 से एज इट इज हमने उठा लिया है। तो यहाँ से भी हम इंस्पायर्ड थे क्योंकि जो भी अच्छी चीज़ें थी हमने यहाँ से ले ली।
Gandhian ideology, Indian leaders were inspired from the Gandhian ideology. Gandhi ji जिन्होंने मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इन इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में, तो उनकी जो आइडियोलॉजी थी, they wanted to have a democratic country, they wanted to have equality, social equality, political equality वो चाहते थे। तो वो सब कुछ भी हमने ध्यान में रखा, इंडियन लीडर्स ने ध्यान में रखा कि ये देश हमारा कैसा होना चाहिए। ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम, हमने जो पार्लियामेंट्री सिस्टम को अडॉप्ट किया है वो हमने वहाँ से लिया है। एंड रशियन रेवोल्यूशन से भी इंस्पायर्ड रहे हैं। सोशलिज्म जो वर्ड है we have taken from the Russian revolution से हमने लिया। तो ऐसे हम काफ़ी सारे आसपास की जो कंट्रीज़ थे, आसपास के इवेंट्स थे, उनसे हम इन्फ्लुएंस हुए और उसके बेस पर हमने अपने Constitution को फ्रेम किया। सो ये था हमारा चैप्टर जिसके हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात की। दैट्स ऑल। एक मैंने पिछले कुछ दिनों पहले ही एक वीडियो पब्लिश की है कि how to learn fast and easily. हम काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो लर्न करते रहते हैं, लगे रहते हैं, लेकिन कुछ लर्न नहीं होता, आउटपुट नहीं हो पाता, या फिर जैसे ही सुबह लर्न किया शाम तक भूल गई, या फिर कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता। तो हम कहीं ना कहीं गड़बड़ कर रहे हैं क्योंकि हमारा वे है वो सही नहीं है लर्न करने का। हम क्रेम कर रहे हैं लेकिन हमें खुद को पता नहीं कि ये क्रेम क्या होता है। तो मैंने ऐसे ही आपके कुछ इश्यूज़ हैं वो डिस्कस किए हैं इस वीडियो में। आप प्लेलिस्ट में जाइए, Geography Guru Special प्लेलिस्ट में ये वीडियो दिया गया, वहाँ से आप देखिए, डेफिनेटली आपको इससे बेनिफिट होगा। तो अगर आपको ये वीडियो आज का ये सेशन अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.